सिलाई मशीन के विभिन्न भाग एवं उनके प्रयोग। ट्रेडल के चलाने और सिलाई के शुरुआत के बीच मशीन में बहुत सारी क्रियाएँ होती हैं। जब आदमी सिलाई मशीन के कल पुर्जों के कामकाज को जाने बिना उसे काम करते हुए देखेगा, वो मशीन में इतना सब होते हुए देखकर चकरा जाएगा। प्रत्येक भाग के प्रयोग को समझने पर ही वह उस मशीन का सफलतापूर्वक इस्तेमाल कर सकता है। इसलिए सिलाई मशीन को सीखने वाले व्यक्ति के लिए यह अत्यंत आवश्यक है कि वह उस मशीन के विभिन्न भाग और उनके प्रयोगों को समझे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप बता सकेंगे, मशीन के विभिन्न भागों को मशीन के रेखाचित्र या असली मशीन में पहचान सकेंगे। मशीन के प्रत्येक भाग के भिन्न प्रयोग सूचित कर पाएँगे। सब सिलाई मशीनों के अधिकतर भाग एक जैसे होते हैं। हर मशीन में एक मशीन हेड और एक मशीन बेड तो होता ही है, परंतु ट्रेडल सिलाई मशीन की खासियत उसमें स्थित स्टैंड है। अब हम ट्रेडल सिलाई मशीन के विविध भाग और प्रत्येक भाग के प्रयोगों को जानेंगे। स्पूल पिन ट्रेडल मशीन के सबसे ऊपरी भाग में होता है। इसमें धागे की रील चढ़ाई जाती है। ट्रेडल मशीन में विविध प्रकार के थ्रेड गाइड पाए जाते हैं। थ्रेड गाइड का काम होता है धागे को रील से पकड़े रखना और ठीक-ठाक सुई में पिरोए रखना। सिलाई मशीन के आगे की ओर दो सटी हुई धातु की डिस्क होती है, जिन्हें टेंशन डिस्क कहा जाता है। इनका काम होता है कि इनमें से निकलते हुए धागा को कसकर पकड़े रहे। धागे के खिंचाव को टेंशन डिस्क्स को जोड़ने वाले स्प्रिंग और नट को कसकर या ढीला कर बढ़ाया या घटाया जा सकता है। टेकअप लीवर यानी एक छोटा लीवर जो सिलाई मशीन के सामने के ओर पर लगा होता है। इस लीवर के किनारे पर एक छेद होता है जो धागे को स्पूल से प्राप्त कर उसको सुई तक ले जाता है। ऊपर और नीचे चलकर लीवर धागे को ऊपर से सुई तक पहुंचाता है और नीचे से आने वाले धागे के साथ फंदा बनाकर उसे कस देता है।
क्लैंप की मदद से सुई को दूसरी ओर से पकड़े रखने वाली लंबी सी स्टील की रॉड को नीडल बार कहा जाता है। नीडल बार के पास एक अन्य बार स्थित है, जिसे प्रेसर बार कहा जाता है। इस प्रेसर बार के निचले भाग पर प्रेसर फुट जुड़ा हुआ है। प्रेसर फुट लिफ्टर की सहायता से हम प्रेसर बार को ऊपर या नीचे खींच सकते हैं। जब प्रेसर बार को नीचे खींचते हैं, तब प्रेसर फुट कपड़े को अपने स्थान पर स्थिर रखता है। फीड डॉग प्रेसर फुट के नीचे स्थित है। इसका चलन आगे पीछे और ऊपर नीचे होता है। फीड डॉग के चलने और प्रेसर फुट को दबाने के कारण हम सिलाई के वक्त कपड़े को आगे पीछे हिला सकते हैं। फेस प्लेट सिलाई मशीन के आगे की ओर स्थित वह प्लेट है जिसे निकाला जा सकता है। इस प्लेट को निकालने पर हम नीडल बार, प्रेसर बार और टेकअप लीवर में स्थित तेल डालने वाले बिंदुओं तक पहुँच सकते हैं। स्पूल से आने वाले धागे के अलावा सुई में एक और धागा नीचे से प्रवेश करता है। स्पूल के अतिरिक्त बॉबिन में भी धागे को जमा किया जाता है, जो नीचे से आता है। धागे से फेरे हुए बॉबिन को बॉबिन केस के अंदर स्थापित किया जाता है और उसे सिलाई मशीन के निचले भाग में स्थित शटल में रखा जाता है। नीचे से आने वाले धागे के तनाव को बॉबिन केस में पाए जाने वाले एक छोटे स्क्रू के ज़रिए से बढ़ाया या घटाया जा सकता है। बॉबिन वाइंडर की सहायता से धागे को सुगम रूप से बॉबिन पर फेरा जा सकता है। कुछ सिलाई मशीनों में बॉबिन के फुल होने पर अपने आप से ही धागे को बॉबिन पर फेरने से रोक देते हैं। जब सिलाई मशीन स्टैंड की बात आती है, सबसे पहले आपका ध्यान स्टैंड की बड़ी चक्री या व्हील की ओर जाएगा। इस चक्री या व्हील को बैंड व्हील कहा जाता है। फुट प्लेट सिलाई मशीन स्टैंड का वह भाग है जहाँ मशीन चलाने के लिए हम हमारे पैर रखते हैं। पैरों से फुट प्लेट पर लगाए जाने वाले दबाव के कारण बैंड व्हील का हिलना शुरू हो जाता है। फुट प्लेट और बैंड व्हील को जोड़ने वाले लंबे डंडे या बार को पिटमैन बार कहते हैं।
फ्लाई व्हील वह व्हील या चक्री है जो आपको मशीन हेड के पीछे के तरफ़ दिखाई देता है। जब बैंड व्हील घूमता है, तब वह फ्लाई व्हील को भी घुमाता है, क्योंकि वे दोनों एक पट्टा या बेल्ट के ज़रिए से जुड़े हुए हैं। फ्लाई व्हील को हाथ से घुमाकर भी चलाया जा सकता है। जैसे ही बैलेंस व्हील घूमता है, वैसे ही फेस प्लेट के बाएँ तरफ़ पाए जाने वाले नीडल बार का भी चलना शुरू हो जाता है। उस नीडल बार के निचले भाग पर एक नीडल क्लैंप स्थित है, जिससे सुई जुड़ी होती है। वह सुई को ऊपर और नीचे ले जाता है। इसके साथ हम क्लास के आखिर में आते हैं। अब हम याद करेंगे कि हमने क्या सीखा है। स्पूल पिन ट्रेडल मशीन के सबसे ऊपरी भाग में होता है। इसमें धागे की रील चढ़ाई जाती है। थ्रेड गाइड धागे को स्पूल से जुड़ा रखता है और उसे बराबर सुई तक ले जाता है। स्पूल से आने वाले धागे के तनाव को टेंशन डिस्क्स को धारण करने वाले स्प्रिंग और नट को तानकर या ढीला कर बढ़ाया या घटाया जा सकता है। टेकअप लीवर सुई को ऊपर से धागा प्रदान करता है। प्रेसर फुट कपड़े को स्थिरता से अपने जगह पर रखता है। फ़ीड डॉग कपड़े को सिलाई के वक्त हिलाने में सहायता करता है। बॉबिन में सिलाई मशीन के निचले हिस्से से आने वाला धागा रहता है। सिलाई मशीन फ्लाईव्हील की गति के अनुसार चलती है। अब आप सिलाई मशीन के महत्वपूर्ण हिस्सों के बारे में और उनके कार्य के बारे में भी जान गए हैं। अगली कक्षा में हम आपको बताएँगे कि कपड़े पर सिलाई कैसे होती है।